नमस्कार दोस्तों, ये है टाटा मोटर्स की intra V50 Tata Motors के 1.5 टन सेगमेंट में आने वाली सबसे बढ़िया पिकअप ट्रक आप इसे मान सकते हैं। कंफर्ट के साथ साथ आपको बढ़िया पेलोड कैपेसिटी इस गाड़ी में मिल जाती है। आज की इस वीडियो के माध्यम से हम इस गाड़ी के बारे में जानने वाले हैं। सबसे पहले बात करेंगे इस गाड़ी के कलर्स की, तो इसमें आपको दो कलर्स मिलते हैं। सबसे पहला है व्हाइट और दूसरा है ब्लू। और खासकर इसकी जो हाइट है वो भी काफी अच्छी खासी है, क्योंकि वन टन सेगमेंट में पास करती है। डिजाइन के मामले में इंट्रा V50 काफी बढ़िया लगती है। यहाँ पर आपको इंट्रा पिकअप की बैजिंग मिल जाती है, टाटा मोटर्स का लोगो दिया गया है और साथ ही साथ यहाँ पर V50 की बैजिंग दी गई है। इस गाड़ी में फ्रंट साइड में आपको क्लियर लेंस हेलोजन हेडलैम्प मिल जाते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर आपको फॉग लैम्प के लिए स्पेसिंग दी गई है। इसमें आपको AC and non AC option मिल जाते हैं। एसी वेरिएंट जो होता है उसमें आपको पेंटेड बम्पर मिलता है, नॉन एसी वेरिएंट में आपको ब्लैक बम्पर मिलता है। गाड़ी का जो साइड से लुक है इस प्रकार दिखता है। इस गाड़ी के लोडिंग क्षमता की अगर हम बात करें तो इसमें आपको 1.5 टन की पेलोड कैपेसिटी मिल जाती है। और इसके डेक साइज की अगर हम बात करें, इस लोडिंग डेक की लंबाई 9 फीट 8 इंच की है और चौड़ाई 5.3 फीट यानी कि 5 फुट 3 इंच की है। और रियर साइड से जो डिजाइन है इस प्रकार दिखता है। लोडिंग बॉक्स पर आपको टाटा मोटर्स का लोगो मिल जाता है। यहाँ पर इंट्रा पिकअप की बैजिंग है। ड्राइवर को गाड़ी रिवर्स करने के लिए आसानी हो, यहाँ पर इसके लिए दो रिवर्स पार्किंग सेंसर्स आपको मिल जाते हैं। साथ ही साथ इस गाड़ी में हेलोजन टेल लाइट्स आपको यहाँ पर दिए गए हैं। यहाँ पर इसका स्पेयर व्हील लोकेशन है। और बात करें इस गाड़ी की सस्पेंशन की, इसके फ्रंट एंड रियर एक्सल पर आपको लीफ स्प्रिंग सस्पेंशन मिल जाता है। फ्रंट साइड में आपको दो लीव्स यानी कि दो पत्ते दिए गए हैं। यहाँ पर रियर साइड में आपको एट लीव्स यानी कि आठ पत्ते दिए गए हैं, जिसकी वजह से इस गाड़ी की लोडिंग क्षमता बढ़ जाती है। अब बात करते हैं इस गाड़ी की इंजन की। टाटा मोटर्स की इंट्रा V50 में आपको 1496 सीसी यानी कि चौदह सौ छियानवे सीसी का इंजन मिलता है, जो इस गाड़ी को 80 एचपी की पावर देता है 220 न्यूटन मीटर टॉर्क के साथ। इस गाड़ी का जो पिकअप है वो काफी अच्छा है। जीरो टू सिक्सटी ये गाड़ी सिर्फ मात्र 13.8 सेकंड में पकड़ लेती है। पावर और परफॉर्मेंस में गाड़ी में आपको कोई शिकायत नहीं मिलेगी। अब बात करते हैं इस गाड़ी के फ्यूल टैंक कैपेसिटी की। इस गाड़ी में आपको 35 लीटर्स का डीजल फ्यूल टैंक मिल जाता है और साथ ही साथ 16 लीटर्स का एड ब्लू टैंक इसमें मिल जाता है। यहाँ पर इसका बैटरी लोकेशन है। यहाँ से आप इसमें विंडशील्ड वॉशर फ्लूइड डाल सकते हैं और ये इसका कूलेंट टैंक। गाड़ी थोड़ी सी ऊंची होने के कारण यहाँ पर आपको एक स्टेप भी मिल जाती है। V50 को अगर आपको पहचानना होगा तो यहाँ से आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको एक ब्लैक बॉर्डर मिल जाती है, जिसे आप आसानी से इस गाड़ी को पहचान सकते हैं। इंट्रा के पूरी सीरीज में आपको काफी बढ़िया कैबिन मिल जाता है और इसमें भी आपको बहुत बढ़िया कैबिन मिलता है। खासकर डोर्स पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर टाटा मोटर्स का लोगो है, यहाँ पर विंडो अप डाउन लीवर है, ये डोर अनलॉक लीवर है और यहाँ पर ग्रैब हैंडल आपको मिल जाता है। साथ ही साथ यहाँ पर एक बॉटल होल्डर मिल जाता है और कैबिन में दो लोग आराम से सफर कर सकते हैं। दोनों ही सीट्स को आपको हेडरेस्ट मिल जाता है। इंट्रा V50 में आपको काफी बढ़िया स्टीयरिंग व्हील मिलता है, हैंडलिंग के लिए काफी स्मूथ है। डैशबोर्ड डिजाइन आप देख सकते हैं बिल्कुल कार जैसा है। इसमें आपको 5 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन मिलता है। अगर आप इसमें टॉप वेरिएंट लेते हैं यानी कि जिसमें एसी आता है तो यहाँ पर एसी के कंट्रोल्स आपको दिख जाते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर आपको एक म्यूजिक सिस्टम मिलता है। अगर आप ये बेसिक वेरिएंट खरीदते हैं तो आप बाहर से भी म्यूजिक सिस्टम लगा सकते हैं। यहाँ पर आपको दो स्पेसिंग मिल जाती है आपके कुछ छोटे मोटे सामान रखने के लिए। फोन्स को चार्ज करने के लिए यहाँ पर फाइव वोल्ट टू पॉइंट फोर एम्पियर का यूएसबी चार्जिंग पोर्ट मिल जाता है। यहाँ पर एक ग्लो बॉक्स दिया गया है और इस गाड़ी का जो कैबिन है ये वॉक थ्रू कैबिन है, जिसकी वजह से आप एक साइड से दूसरे साइड में बड़ी आसानी से जा सकते हैं। ये इसका हैंड ब्रेक पोजीशन है। अब बात करते हैं इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की। इस गाड़ी में आपको डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिल जाता है, जिसमें आप speed, oil temperature, fuel level, DF level, gear position indicator और खासकर इसमें आपको गियर शिफ्ट एडवाइजर भी मिल जाता है। गियर शिफ्ट एडवाइजर की मदद से आप सही आरपीएम पर सही गियर यूज कर सकते हैं।
तो ये थी टाटा मोटर्स की इंट्रा V50. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मैं मिलता हूँ किसी और अच्छी वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।